Hello and welcome everyone. आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास एट का princess september चैप्टर। ये जो स्टोरी है इसकी शुरुआत होती है थाईलैंड से। थाईलैंड के अंदर एक राजा और उनकी रानी रहा करती थी और इन राजा और रानी की नाइन डॉटर्स थी। अब राजा जी को अपनी नाइन डॉटर्स का नाम याद रहता नहीं था, तो उन्होंने क्या करा, उन्होंने एक ट्रिक यूज़ करी। उन्होंने अपनी एल्डेस्ट डॉटर का नाम रख दिया जनवरी, फिर अपनी जो दूसरी एल्डेस्ट डॉटर थी उसका नाम रख दिया फेब्रवरी, जो उससे थोड़ी छोटी थी उसका नाम मार्च रख दिया, फिर अप्रैल रख दिया और जो सबसे छोटी बच्ची थी उसका नाम रख दिया सितंबर। तो इस तरीके से राजा ने अपने जितने भी बच्चे थे उनका नाम रखा। अब राजा जी का बर्थडे था, सब लोगों ने राजा को गिफ्ट दिया। राजा ने सोचा कि मैं भी अब सबको गिफ्ट दूंगा। उन्होंने डिसाइड करा कि मैं सबको गिफ्ट देने वाला हूं और गिफ्ट के अंदर उन्होंने अपनी सारी डॉटर्स को ग्रीन कलर के पैरेट दिए जो कि एक गोल्डन केज के अंदर बंद थे। जितनी भी डॉटर्स थी वो बहुत खुश हो गई क्योंकि उन्हें पैरेट्स बहुत पसंद थे। उन्होंने अपने पैरेट्स को बोलना भी सिखाया। तो पैरेट्स बोला करते थे गॉड सेव the king और pretty Polly pretty Polly, God save the king, pretty Polly pretty Polly. ये कोई ऐड नहीं है, आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन देनी है। एजुकेशन को इजी और अफोर्डेबल बनाने के लिए हमने एक इम्पॉर्टेंट स्टेप लिया है। आपके लिए हमने रेडी करा है स्पेशल कंटेंट जो आपके एग्जाम में बहुत हेल्प करेगा। इसमें आपको मिलेंगे चैप्टर वाइज टेस्ट पेपर, हर चैप्टर के नोट्स, साथ में कंबाइंड टेस्ट पेपर्स और प्रायोरिटी डाउट क्लियरिंग। इसके साथ साथ और भी बहुत सारे बेनिफिट्स आपको मिलने वाले हैं सिर्फ और सिर्फ टू नाइन्टी नाइन के मेंबरशिप प्राइस में। सब्सक्राइब के साथ में ज्वाइन के बटन पे क्लिक करके आपको ये मेंबरशिप परचेज करनी है। ये प्राइस लिमिटेड टाइम के लिए है। अरे वाह भैया, इतने कम प्राइस में इतनी सारी चीजें, मैं तो अभी मेंबर बन जाता हूं। एक दिन की बात होती है, जो princess september होती है, मतलब जो सबसे छोटी बेटी होती है राजा की, जो सबसे छोटी प्रिंसेस होती है, उनका पैरेट मर जाता है। बेचारी बहुत दुखी हो जाती हैं, उनका दिल ही टूट जाता है, रोती रहती हैं अपने इस लॉस की वजह से, जो मतलब उनका पैरेट खो गया था इस वजह से। जो उनकी मेड ऑफ ऑनर होती है, मतलब जो उनका ख्याल रखा करती थी लेडी, उनको समझाती है, उनको बोलती है कि देखो इतना दुखी मत हो, लेकिन उनके समझाने का कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ता। princess september रोती रहती है और जो मेड ऑफ ऑनर के एफर्ट होते हैं वो सारे फेल हो जाते हैं। तो यहाँ पर जो क्वीन है, क्वीन को जाकर जो मेड ऑफ ऑनर है वो बोलती है कि princess september का ऐसे ऐसे पैरेट मर गया, तो वो बहुत ज़्यादा रो रही है, क्वीन उसको कैसे ना कैसे करके चुप कर लो। लेकिन जो क्वीन होती है princess september की बिल्कुल भी फिक्र नहीं करती। मतलब क्वीन कौन थी? princess september की मदर। वो बिल्कुल भी उनके ऊपर ध्यान नहीं देती, बोलते अरे रो रही है तो रोने दो।
जो मेड ऑफ ऑनर थी वो पार्टी के लिए चली जाती है और princess september ऐसे ही पूरी रात भर रोती रहती है और अपना सपर लेती है। सबसे पहले सपर क्या होता है, खाने की जो सामान होता है, रात के टाइम जो सूप टाइप चीज़ होती है उसको वो लेती है princess september और फिर रोती रहती है। अचानक से तभी princess september के रूम में एक छोटी सी बर्ड घुस जाती है और उसके रूम में आने के बाद, princess september के रूम के अंदर आने के बाद ये बर्ड बड़े ही ब्यूटीफुल तरीके से गाने गा रही होती है। कभी तो ये गाने गाती है किंग के गार्डन के अंदर जो लेक होता है उसके बारे में, कभी विलो ट्रीज के बारे में, कभी गोल्ड फिश के बारे में। और इसी वजह से जो princess september थी वो अपनी सैडनेस और हंगर को बिल्कुल भूल जाती है। मतलब जो भी वो दुखी होती है, जो भी उसका दुखीपन होता है, उसको सब चीज़ों को वो भूल जाती है। जो लिटिल बर्ड थी वो ऑफर करती है princess september को कि देखो मैं तुम्हारे पास तुम्हारे पैरेट की जगह रह लूँगी, तो तुम इतना परेशान मत हो, मैं तुम्हारे पेट पैरेट की जगह रह लूँगी। princess september बहुत खुश हो जाती है क्योंकि princess september को लगता है कि अरे वाह, मेरे पास तो इतना अच्छा गाने वाली बर्ड आ गई, मेलोडियस मतलब इतनी सुरीली, इतनी अच्छी आवाज़ वाली बर्ड आ गई। अगली मॉर्निंग जो princess september है उनको ये बर्ड गुड मॉर्निंग बोलती है, बोलते हैं गुड मॉर्निंग। और जो मेड ऑफ ऑनर होती है वो princess september की बर्ड के लिए खाने की चीज़ें लाती हैं। princess september खुद अपने हाथों से अपनी बर्ड को खाना खिलाती हैं। और जो princess september की बर्ड थी वो इतना अच्छा गाना गाती थी कि सब लोग उसका गाना सुनने के लिए आते थे और बहुत खुश होते थे, बोलते थे अरे वाह बहुत अच्छा गाना गा रही है, उसकी सब तारीफ़ें करते थे। जिसकी वजह से जो बाकी की प्रिंसेस थी, मतलब princess september की जो बाकी की सिस्टर्स थी, उन्हें बहुत गुस्सा आता था, उन्हें लगता था, जलन होती थी कि ये क्यों इसकी बर्ड की तारीफ हो रही है princess september की। तो यहाँ पर जो princess september थी अपनी सिस्टर्स के पास जाती है, अपनी पेरेंट्स के पास जाती है। सब लोग बहुत खुश होते हैं, खास करके जो पेरेंट्स होते हैं, मतलब जो राजा होते हैं और रानी होते हैं, बहुत खुश हो जाते हैं, बोलते हैं princess september को वाओ तुम्हारी बर्ड तो बहुत अच्छी है। जो क्वीन होती है वो बोलती है कि देखो मुझे तो पैरेट्स वैसे भी पसंद नहीं है, क्योंकि ये जो पैरेट्स हैं एक ही लाइन को बार बार रिपीट करते रहते हैं। क्या लाइन रिपीट करते हैं? God save the king, pretty Polly pretty Polly, God save the king, pretty Polly pretty Polly. लेकिन जो राजा होता है वो बोलता है हाँ हाँ सही कह रही हो रानी साहिबा, मुझे भी नहीं पसंद ये जो पैरेट्स हैं एक ही लाइन को दोहराते रहते हैं, लेकिन मुझे एक बात तो पसंद है, ये जब पैरेट बोलते हैं गॉड सेव the king ये तो अच्छा लगता है, लेकिन जब ये प्रिटी पॉली प्रिटी पॉली बोलते हैं तब मुझे बहुत बुरा लगता है। तो प्रिटी पॉली राजा को बिल्कुल भी पसंद नहीं था। जो प्रिंसेस पैरेट जो princess september थी वो काफ़ी खुश होती है कि उसकी बर्ड की इतनी ज़्यादा तारीफ हो रही है, लेकिन जो बाकी की प्रिंसेस थी उनको काफ़ी गुस्सा आ रहा होता है क्योंकि उनके पैरेट्स को डिस्करेज कर दिया गया होता, मतलब कि ये बोला जाता है कि इनके पैरेट्स तो ऐसे ही हैं। september जो थी वो काफ़ी ज़्यादा इंजॉय भी करती थी जो उसकी बर्ड अच्छे अच्छे गाने गाती थी उन्हें।
अब ये सारी चीज़ें कुछ दिनों तक चलती रहती हैं, लेकिन बाद में जो princess september की सिस्टर्स होती हैं वो उसके दिमाग में जहर भर देती हैं। हाँ, princess september के दिमाग में उसकी बहनें जहर भर देती हैं, तो वो मरी क्यों नहीं princess september? देखो इस वजह से नहीं मरी, उस वाले जहर की बात नहीं हो रही, गलत गलत चीज़ें भर देती है। पॉइजन मतलब कि गलत गलत चीज़ें भर देती हैं उनके दिमाग में, ठीक है। ये वो वाला जहर नहीं है जो तुम समझ रहे हो, ठीक है। तो princess september के दिमाग में वो गलत गलत चीज़ें भरती हैं। अब क्या गलत चीज़ भरती हैं, वो ये बोलती हैं कि देखो princess september, तुम बहुत दुखी हो क्योंकि तुम्हारा पेट पैरेट मर गया था, हम सोच रहे हैं कि तुम्हें एक पैरेट गिफ्ट कर दें। तो वो ऐसा इसलिए चाहती थी कि फिर princess september अपनी बर्ड को हटा देगी और पैरेट रख लेगी, तो इस वजह से फिर दोबारा से princess september की कोई ज़्यादा तारीफ नहीं करेगा। लेकिन यहाँ पर princess september बोलती है कि नहीं नहीं, मुझे कोई पैरेट नहीं चाहिए, मेरे पास तो एक बर्ड है जो कि बहुत अच्छी है पैरेट से। तो यहाँ पर जो और सिस्टर्स होती हैं प्रिंसेस की, वो बोलती है अच्छा तुम्हारी जो अच्छी अच्छी बर्ड है वो कहाँ गई है? तो princess september बोलती है कि जो मेरी बर्ड है वो अपने फादर इन लॉ से मिलने के लिए गई है। तो बाकी की प्रिंसेस बोलती हैं कि अच्छा वो अपने फादर इन लॉ से मिलने के लिए गई है, उसे तुमने पिंजरे में नहीं बंद रखा, क्या तुम्हें पता है कि कोई उसे पकड़ सकता है, उसके साथ कुछ गलत हो गया तो? अब बार बार जब ये सारी प्रिंसेस ये सारी चीज़ बोल रही होती हैं तो princess september के दिमाग भी ख़राब हो जाता है। उसके दिमाग में भी ये डर पैदा हो जाता है कि अरे मेरी जो बर्ड है वो तो ओपनली घूम रही है, कोई उसे पकड़ सकता है। उसको इनसिक्योरिटी फील होती है, मतलब डर लगने लगता है और उसको ये लगता है कि मेरी बर्ड के साथ कुछ ना कुछ गलत हो जाएगा। उसको ये डर होता है कि कुछ लोग जो कि शिकार करते हैं बर्ड्स का या उन्हें पकड़ते हैं, ट्रैप करते हैं, वो लोग मेरी बर्ड को ना पकड़ लें। तो यहाँ पर जो princess september थी वो ये चाहती थी कि उसकी बर्ड सेफ रहे, कैसे ना कैसे करके बस उसकी बर्ड सेफ रहे। तभी अचानक से जब princess september इस सारी सोच में पड़ी होती है, उसकी बर्ड आ जाती है और उसके कान के पास कुछ बोलने लगती है, गाने लगती है। princess september को थोड़ा सा गुस्सा आ रहा होता है। जो बर्ड होती है वो princess september को बोलती है कि सुनो सुनो, मैं तो अपने फादर इन लॉ के पास गई थी, वो तो पार्टी दे रहे थे, लेकिन मैं जो थी मैंने पार्टी अटेंड नहीं करी क्योंकि मुझे पता था कि तुम मेरी मेरे लिए बहुत ज़्यादा चिंता कर रही होगी कि मैं वापस आऊँगी या नहीं आऊँगी, इस वजह से मैं वापस आ गई। जो princess september थी वो अब सोच लेती है कि देखो अब बहुत अच्छा मौका है और मैं पकड़ के अपनी बर्ड को केज के अंदर बंद कर देती हूँ, नहीं तो फिर ये भाग जाएगी। तो princess september बोलती है कि एक काम करो, तुम केज के अंदर आ जाओ। अब जो बर्ड होती है वो बोलती है अच्छा ऐसा क्यों? बर्ड जो होती है काफ़ी ज़्यादा सडन रिएक्शन देती है, इस बात को सुन के शॉक हो जाती है कि ऐसा क्यों? तो यहाँ पर princess september उसे रीज़न देती है कि देखो जो क्वीन है, मतलब जो मेरी मम्मी है, उनने कैट पाली हुई है, वो कैट तुम्हें खा जाएगी या तुम्हें कोई चोट पहुंचा देगी, इसलिए तुम केज के अंदर रहो। तो जो बर्ड होती है बोलती है हाँ हाँ ये बात तो सही कह रही हो, लेकिन मैं अभी के लिए रहूँगी बस, केज में हमेशा के लिए नहीं रहूँगी। अब ये बात सुनकर बर्ड को वो बहला फुसलाकर केज के अंदर बंद कर देती है।
अब जो बर्ड थी वो गाना तो चाहती थी, खाना खाने के बाद, आफ्टर सपर मतलब खाने के बाद वो गाना चाहती थी, लेकिन उसका बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा था केज के अंदर गाना गाने का। अगली सुबह जो बर्ड थी वो बोलती है कि चलो ठीक है, अब तो सुबह हो गई, अब मुझे बाहर निकाल दो, मैं थोड़ा बाहर घुमाती हूँ। तो यहाँ पर वो बार बार बोलती रहती है कि मुझे बाहर निकाल दो princess september, अब क्या हो गया, तुम मुझे खोलो। बार बार जो गेट होते हैं केज के उनको ज़ोर ज़ोर से वो मारती है और ज़ोर ज़ोर से चिल्लाती है कि प्लीज़ ऐसा कर दो, लेकिन जो उसके ये पूरी कोशिशें होती हैं वो बिल्कुल नाकाम हो जाती हैं, बिल्कुल बेकार जाती हैं। और जो बाकी की आठ प्रिंसेस होती हैं वो बहुत खुश हो रही होती हैं, बोलती हैं अरे वाह अब सही हो रहा है इसकी बर्ड के साथ, बड़ी तारीफ हो रही थी इसकी बर्ड की। अब जो ये सारी रिक्वेस्ट कर रही होती है बर्ड, तो इन सारी रिक्वेस्ट को सुन के princess september क्या करती है, princess september बोलती है कि देखो बर्ड, मैं तुम्हें केज से बाहर नहीं निकालने वाली, क्योंकि मैं तुम्हारा भला सोचती हूँ। मुझे ये लगता है कि अगर तुम केज से बाहर निकल गई तो कोई तुम्हें पकड़ लेगा, कोई तुम्हें चोट पहुँचा देगा, इसलिए तुम केज के अंदर रहो और तुम मज़े से मेरे लिए गाना गाओ। और इसी बात पर princess september उसे थोड़ी बहुत शुगर भी दे देती हैं, पीसेस ऑफ शुगर, छोटे छोटे टुकड़े होते हैं शुगर के, वो उसे दे देती हैं। लेकिन जो बर्ड होती है वो केज के अंदर बिल्कुल भी गाना नहीं गाती, ठीक है, क्योंकि वो बहुत दुखी होती है, उसका बिल्कुल मन नहीं कर रहा होता केज के अंदर गाने का। जो बर्ड होती है वो बोलती है कि मुझे ट्रीज़ देखना है, मुझे लेक देखना है, मुझे विलो ट्रीज़ देखने हैं और मुझे घूमना है वहाँ पर खुद जाकर, केज के अंदर नहीं देखना है इन सब चीज़ों को। क्योंकि जब वो जिद करती है कि मुझे सारी चीज़ देखना है तो princess september उसे बोल देती है कि केज से ही देख लो ये सारी चीज़ें। लेकिन बर्ड का बिल्कुल मन नहीं होता कि वो केज से इन सब चीज़ों को देखे। बर्ड इतने गुस्से में आ जाती है, इतनी निराश हो जाती है कि वो खाना पीना बिल्कुल छोड़ देती है। princess september इस चीज़ को देखकर काफ़ी ज़्यादा चिंता में आ जाती है, she becomes anxious, चिंता में आ जाती है और अपनी सिस्टर्स के पास जाती है, अपनी बहनों के पास जाती है मदद के लिए। बोलती है अरे दीदी ये बताओ, हमारी बर्ड ने तो खाना ही छोड़ दिया, अब क्या करूँ मैं बहनों बताओ। तो जो उसकी सिस्टर्स होती हैं वो बोलती हैं कि जो तुम्हारी बर्ड है ना वो बहुत ज़्यादा ज़िद्दी है, ऑब्स्टिनेट है, बहुत ज़िद्दी है और तुम बिल्कुल सही कर रही हो उसके साथ, तुम बिल्कुल भी अपनी जो भी चीज़ें कर रही हो उससे बैक आउट मत करो, मतलब जो तुम कर रही हो वो करती रहो। जो सितंबर होती है वो बोलती है हाँ हाँ ठीक बात है, ये तो मैं ऐसा ही करती हूँ और ये जो बर्ड जिद्दी है ये अपने आप सुधर जाएगी कुछ समय के अंदर। उसको ये भी लगता है कि ये जो बर्ड को मैंने केज के अंदर बंद करा है शायद पहली बार ये केज के अंदर रह रही है इसलिए इतनी ज़्यादा परेशान हो रही है। तो princess september ये सारी चीज़ सोच लेती है। अगली सुबह जो बर्ड होती है princess september देखती है कि वो बर्ड कुछ भी आंसर नहीं कर रही। वो princess september बर्ड के पास जाती है और बोलती है कि गुड मॉर्निंग, तो वो बर्ड कुछ भी आंसर नहीं कर रही। इस चीज़ को देखकर princess september काफ़ी ज़्यादा शौक में आ जाती हैं। वो देखते हैं कि बर्ड ऐसे ही पड़ी हुई है, बिल्कुल भी हिल नहीं रही। तो princess september को लगता है कि उनकी बर्ड मर गई।
वो केज से बाहर निकालती हैं अपनी बर्ड को और ज़ोर ज़ोर से रोने लगती हैं। जब princess september के आंसू बर्ड के ऊपर गिरते हैं तो बर्ड ऊपर की तरफ देखती है princess september की तरफ और बोलती है कि देखो princess september, मैं गाना भी नहीं गा सकती, मुझे केज के अंदर बिल्कुल अच्छा नहीं लगता, प्लीज़ मुझे बाहर निकलने दो नहीं तो मैं मर जाऊंगी। तो यहाँ पर जो princess september बोलती है ठीक है बर्ड तुम बाहर उड़ो, मस्ती करो। और यहाँ पर princess september को वो बर्ड भी एक प्रॉमिस करती है कि मैं बाहर उड़ूंगी तो सही, मस्ती तो करूंगी, लेकिन तुम्हारे पास आकर जरूर रहूंगी। तो बर्ड जो होती है वो ये प्रॉमिस कर देती है कि मैं बाहर घूम के आऊँगी, गाना वाने गाऊंगी तो तुम्हारे पास आ जाया करूँगी। princess september रोने लगती है, बहुत दुखी होती है। और जब उसकी सिस्टर्स देखते हैं कि बर्ड चली गई है और बर्ड ने ऐसे ऐसे प्रॉमिस करा है princess september को और princess september अब अकेली और रो रही है, तो उसकी सिस्टर्स उसका मजाक उड़ाती हैं, बोलती हैं अरे तुम तो बड़ी बेवकूफ़ हो, तुमने उस बर्ड की बात मान ली, वो बर्ड अब ज़रूर वापस नहीं आएगी, तुम्हें उस बर्ड ने बेवकूफ़ बना दिया। लेकिन जो उनकी सिस्टर्स थी वो बिल्कुल गलत प्रूव हो जाती हैं। वापस से आती है बर्ड, सुंदर सुंदर गाना गाती है और princess september को भी बहुत अच्छा लगता है। princess september अपनी विंडो यानी कि खिड़की को खुला रखती हैं जिससे कि वो बर्ड कभी भी अंदर आ सके और कभी भी जा सके। princess september देखते ही देखते बहुत सुंदर बनती हैं और जब वो बहुत सुंदर हो जाती हैं तो उनकी शादी होती है किंग ऑफ कंबोडिया से। लेकिन जो उनकी सिस्टर्स होती हैं उनका क्या होता है, उनकी जो सिस्टर्स होती हैं उनकी शादी हो जाती है किंग के काउंसलर से। काउंसलर कौन होते हैं? जो थोड़ा सलाहकार वगैरह नहीं होते किंग के, ऐसे से ही होते हैं, ज़्यादा अच्छी पोस्ट नहीं होती है। तो जो काउंसलर होते हैं उनसे हो जाती है। और जो उनकी सिस्टर होती है ना princess september की, वो इतनी ब्यूटीफुल भी नहीं होती जितनी ब्यूटीफुल princess september होती है। princess september की जब शादी होती है और जब वो वापस जा रही होती है कंबोडिया, तो एक वाइट एलिफेंट के ऊपर वो बैठकर जाती है। ये स्टोरी यहीं पर ख़त्म होती है। लेकिन हमें क्या समझ में आया स्टोरी से, जो उसकी बाकी की सिस्टर थी वो काफ़ी क्रूल थी, अपने जितने भी पेट्स थे उन्हें बंद करके रखती थी, अपने पेरेंट्स को बंद करके रखती थी। लेकिन princess september ने अपनी बर्ड का दुख समझा, उसे आज़ाद करा, इस वजह से वो इतनी ब्यूटीफुल हुई और आगे जाकर उसकी शादी भी एक बहुत अच्छे किंग से हुई, किंग ऑफ कंबोडिया से। यहीं पर हमारा ये चैप्टर खत्म होता है। अगर आपको इस चैप्टर के सैम्पल पेपर चाहिए या नोट्स चाहिए तो आपको क्या करना है, सिंपली चैनल को सब्सक्राइब करना है। सब्सक्राइब के साथ में एक ज्वाइन का बटन है, उस पर क्लिक करो। जब आप ज्वाइन के बटन पे क्लिक करोगे तो ज्वाइन करने के साथ में आपको क्या मिलेंगे, सैम्पल पेपर मिलेंगे अगर आप मेंबर बनते हो, और नोट्स मिलेंगे। नोट्स क्यों इंपॉर्टेंट है और सैम्पल पेपर क्यों इंपॉर्टेंट है? देखो, सैम्पल पेपर इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन सैम्पल पेपर से ही पूछे जाते हैं, ज़्यादातर क्वेश्चन सैम्पल पेपर से आएंगे। तो अगर आपने ये सॉल्व कर लिया तो पेपर में फुल मार्क्स आने तो गारंटेड। फिर नोट्स भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो आप ज़रूर से मेंबर बने। See you in the next video, bye bye till then. Manu से ज्ञान लेते रहें।